आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Name the following Living Fossil, Missing Link and Connecting Link सबसे पहले Living Fossil डिसकस करते हैं Living Fossil शो होते हैं ये ऐसे Organisms होते हैं जो अभी तक अभी तक present है मतलब ये Fossil नहीं बना है बट इनके नाम में Fossil इसले रखा गया है देखो Fossil शो होते हैं वो कभी भी Living नहीं होती है ये हमेशा Extinct Organisms की होती है जो Organism Extinct हो चुके हैं Today या Present में कोई भी Change नहीं आया है मतलब इनके अंदर Evolution जो है वो भी होना होता है बट वो नहीं होआ है प्लस इनके जो Relative Organisms है ये इनकी जो Relative Species हैं ये सभी Species Extinct हो चुके हैं Extinct हो चुके हैं और इनके Fossils हमें मिले हैं ऐसे हमें पता चला है कि इनके Relative है तो ऐसे Organisms को हम बूलते हैं Living Fossil हैं Living Fossil का Example हो जाएगा Ginkgo Tree Ginkgo Tree जो है ये अपनी Family में एक अकेला ऐसा Plant है क्योंकि बाकी के Plants जो हैं वो अभी तक बचे ही नहीं हैं वो सब Fossils बन चुके हैं Next है Missing Link Missing Link ऐसी Species को बोला जाता है वो Species होती है जो दो Group of Animals को Connect करती है दो Group of Organism भी बोल सकते हैं दो Group of Organism को Connect करता है इसको Example के तो समझते हैं अब Evolution क्या होता है दो Group of Organism को तो Connect करता है साथ में इसके अंदर दोनों के Character होते हैं दोनों ग्रूप के Character होते हैं दोनों गुप के characters होते हैं, और यह hypothetical species भी हो सकते हैं, यह real भी हो सकते हैं, example के लिए reptiles से evolution हो करके, यह था हमें पता था birds बने हैं, बट इनके बीच में एक ऐसी species सी, जो हमें पता था, जो ऐसी species हो कि जिसके इंदर reptiles के भी characters होंगे, birds के भी इनके अंदर characters होंगे, बट इसका हमें कुछ पता नहीं था, अभी 1800 में ही इसका पता चला है, इसके fossils हमें मिले थे, Archaeopteryx के, Archaeopteryx के, जो कि डैनसौर लाइक एक bird है, इस bird के इंदर reptiles के भी characters थे, इसके अंदर birds के भी characters थे, तो ऐसे हमें पता चला है, कि यह missing link था, जब missing link को हम find कर लेते हैं, जिसे Archaeopteryx को हमने खोज लिया, तो इसे missing link ना बोल करके, हम इसे transitional species बोलते हैं, transitional species, and just इसी की तरह होता है, third type, जो कि हो जाएगा connecting links, connecting link ऐसा organism होता है, या इसी species होती है, जिसके अंदर, दो different group of organism के, दो different group of organism के, characteristics present होते हैं, characters present होते हैं, इसे बोलते हैं, हम correcting link, अब इन दोनों में difference कहा है, फिर missing link में और connecting link में, इन दोनों में difference यह है कि, जो connecting link होता है, जो यह होता है, missing link होता है, usually यह extinct होते हैं, extinct होते हैं, या इनके fossil बन चुके होते हैं, जबकि ऐसा हमेशा के लिए case connecting link पे नहीं होता, इसका example हो जाएगा, man and apes के बीच, जो connecting link थे, वो थे australopithecus, australopithecus आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर